चिकन की बड़ी ही मज़ेदार और चटपटी स्टार्टर की रेसिपी बनाते हैं अफगानी चिकन ड्राई। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली हूँ एक किलो लेग के पीसेस। इस पर गहरे कट्स लगा लेंगे ताकि मसाला अंदर तक चला जाए। इसे अब मैरिनेट करने के लिए डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच भरकर डालते हैं क्रश की हुई हरी मिर्च या फिर आप हरी मिर्चों का पेस्ट भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, दो चम्मच भरकर या फिर आधे नींबू का रस इसमें डाल देते हैं। नमक चिकन के हिसाब का ऐड कर लेंगे और ये पहले मैरिनेशन को अच्छी तरह से चिकन पर लगा लेंगे। इसे अब मैरिनेट करने के लिए रख देते हैं मिनिमम दो घंटे के लिए फ्रिज में। चिकन के दूसरे मैरिनेशन के लिए लेंगे आधा कप दही, ये पानी निकाला हुआ दही है। इसमें डालेंगे आठ से दस काजू का पेस्ट या फिर तीन बड़े चम्मच भरकर काजू का पेस्ट आप इसमें डाल लीजिए। एक चौथाई कप डालेंगे Fresh Cream या फिर आप दूध की मलाई भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच है ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डालते हैं चाट मसाला, आधा चम्मच इसमें जाएगा काले मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच भरकर डाल लेंगे हरी मिर्चों का पेस्ट। नमक मसाले के हिसाब का डालते हैं और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से अब हमें मिक्स कर लेना है। लगातार चलाते हुए दही के सारे लम्स निकाल देंगे और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेते हैं। ये दूसरा मैरिनेशन हमारा बनकर रेडी है। चिकन भी दो घंटे के लिए मैरिनेट हो चुका है। अब ये मिक्सचर को डाल लेते हैं चिकन के ऊपर। इस दूसरे मैरिनेशन को चिकन पर अच्छी तरह से लगा लेंगे और इसे फिर से रख देते हैं फ्रिज में आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। अब चिकन को हमें फ्राई कर लेना है, तो इसके लिए चिकन के ऊपर जो मसाला लगा हुआ है इसे झटक कर इस तरह से निकाल लेंगे, वरना इन्हें फ्राई करने पर सारा मसाला जल जाएगा। तो चिकन के ऊपर का मसाला हटाने के बाद पैन पर डाल लेंगे दो बड़े चम्मच भरकर तेल। चिकन के सारे पीसेस यहाँ पर रख लेते हैं। अब हाई फ्लेम पर चिकन को हमें फ्राई कर लेना है। तीन से चार मिनट के लिए एक तरफ फ्राई करेंगे, अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए। इसके बाद इसको पलट कर फिर से तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। दोनों तरफ अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा चिकन के ऊपर। इसके बाद जो बचा हुआ मैरिनेड है इसे आप चिकन पर डाल देंगे। अब चिकन को ढककर एकदम लो फ्लेम पर पका लेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। चिकन का अपना पानी छूटेगा और दही भी हमने डाला हुआ है, इतने में ही चिकन पककर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अब ढक्कन हटाने के बाद साइड्स पर जो मसाला है ये सारा चिकन के ऊपर लगा लेंगे। अलट पलट करते हुए चिकन को हम दोनों तरफ से फ्राई कर लेते हैं ताकि इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए और सारा पानी मसाले का सूख जाए।
चिकन पर अच्छी तरह से मसाला लिपट जाए, चिकन का सारा पानी सूख जाए और अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए, तब तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। अब चिकन को एकदम तंदूर जैसा फ्लेवर देने के लिए जलता हुआ कोयला यहाँ पर रख लेंगे। इस पर थोड़ा सा तेल या घी डाल देते हैं, ढक देंगे इसे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं। तंदूर जैसा फ्लेवर चिकन में आ जाए, इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। कोयला हटा देते हैं, थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते इस पर डाल लेंगे और ये मज़ेदार सा चटपटा chickenstarter afghanichickendry बनकर रेडी हो गया है। इसे सैलेड, हरी चटनी या फिर अपने मनपसंद सॉस के साथ आप सर्व कर लीजिए।